सवाल नंबर छब्बीस, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जिससे निम्नलिखित संख्याओं को गुणा करने पर पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। देखिए ये संख्या आपको दिया हुआ है, ये अभी पूर्ण घन नहीं है, तो इसमें कौन सी छोटी संख्या से गुणा कर दे ताकि ये पूर्ण घन हो जाए। ठीक है, तो वो छोटी संख्या आपको निकालनी है। इसमें देखिए सभी संख्याएं दी गई है और सभी पूर्ण घन नहीं है। पूर्ण घन बनाने के लिए इसको छोटी संख्या से गुणा करना होगा, तो छोटी संख्या निकालनी है। तो आइए सभी सवाल को हम सॉल्व करते हैं। देखिए छब्बीस का पहला, इसमें संख्या दिया हुआ है बहत्तर, तो इसको कौन सी संख्या से गुणा करें ताकि इसका गुणनफल एक पूर्ण घन हो। ठीक है, तो सबसे पहले इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे। यहाँ देखिए बहत्तर है, बहत्तर को दो से भागा देंगे तो ये हो जाएगा छत्तीस बार में कट जाएगा। छत्तीस दो से भागा देंगे तो अठारह बार में कट जाएगा। अठारह दो से नौ बार में कट जाएगा। नौ दो से नहीं कटेगा, तीन से कटेगा तीन बार में, तीन तीन से कट जाएगा एक बार में। यानी कि बहत्तर का अभाज्य गुणनखंड किए तो गुणनखंड आया दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना तीन। ठीक है, तो देखिए दो तीन बार है गुना के रूप में, यानी दो का घन। तीन देखिए दो बार ही है गुना के रूप में, यानी तीन का वर्ग। तो इसको पूर्ण वर्ग बनाने के लिए कितना से गुना करना होगा, तो देखिए तीन का वर्ग है, इसको घन बनाने के लिए यहाँ पे तीन से गुना करना होगा। अगर एक तीन से गुना कर देंगे तो ये भी देखिए तीन का घन हो जाएगा। ठीक है, तो यानी कि इस संख्या को कितना से गुना करना होगा, तीन से, तब जाके ये पूर्ण घन बन जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि बहत्तर को तीन से गुना करने पर गुना करने पर गुणनफल पूर्ण घन प्राप्त होगा प्राप्त होगा। देखिए इधर है बहत्तर, ठीक है, बीच में बराबर है, और इधर है दो का घन गुना तीन का वर्ग, ठीक है, इतना है। देखिए दो का घन गुना तीन का वर्ग है। अगर इस संख्या को तीन से गुना कर देंगे तो इधर भी तीन से गुना करना होगा, बराबर को दोनों तरफ तीन से गुना करेंगे तो देखिए दो का घन और इसमें तीन से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा तीन का घन, और इसको गुना करिए तो तीन दूनी का छः और तीन सत्ते इक्कीस, यानी कि दो सौ सोलह का देखिए प्रत्येक गुणनखंड घन के रूप में हो गया। तो कितना से गुना किए, तीन से किए, तो वही लिखे कि बहत्तर को तीन से गुना करने पर गुणनफल पूर्ण घन प्राप्त होगा। ठीक है, अतः सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या कितनी है? तीन है। ये आपका उत्तर हो गया। यानी कि संख्या को अगर हम तीन से गुना कर देंगे तो गुणनफल पूर्ण घन हो जाएगा। अब सवाल नंबर दो देखिए, इसमें संख्या दिया हुआ है सौ, ठीक है। तो सौ का पहले हम गुणनखंड करेंगे। देखिए दस गुना दस, सौ को लिख सकते हैं दस गुना दस। तो देखिए दस गुना दस है यानी कि दस का वर्ग है, घन के रूप में नहीं है। तो हम क्या करते हैं कि गुणनखंड को घन के रूप में बनाएंगे तब ये पूर्ण घन होगा। तो इसको पूर्ण घन बनाने के लिए कितना से गुना करना होगा? दस से। अगर इसको दस से हम गुना कर दे तो ये पूर्ण घन हो जाएगा, यानी कि ये संख्या पूर्ण घन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप दस मत लिखिएगा, ये समझाने के लिए आपको हम लिखते हैं। तो यहाँ पे लिखिएगा कि चूँकि सौ को पूर्ण घन बनाने के लिए बनाने के लिए दस से गुना करना होगा, दस से गुना करना होगा। तो आंसर क्या होगा? दस हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे कि अतः सबसे छोटी संख्या दस है। ये आपका उत्तर हो गया। अगर सौ को हम दस से गुना कर देते हैं तो गुणनफल पूर्ण घन हो जाएगा। देखिए सौ है और सौ को दस से गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा? एक हज़ार। और एक हज़ार पूर्ण घन होता है। देखिए एक हज़ार को हम लिख सकते हैं दस गुना दस गुना दस, ठीक है, दस का घन हो गया। तो घन में देखिए, घन में इसमें कितना कम रहा था? एक दस कम रहा था, तो इसको एक दस से गुना कर दीजिए, यानी कि संख्या को एक दस से गुना कर देंगे तो ये पूर्ण घन हो जाएगा। अब सवाल नंबर तीन देखिए, इसमें संख्या दिया हुआ है दो सौ तैंतालीस, ठीक है। तो पहले तो इसका हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे। यहाँ देखिए संख्या है दो सौ तैंतालीस, ये दो से नहीं कटेगा, तीन से कटेगा, तीन अठी चौबीस और तीन एकम तीन, फिर ये तीन से कट जाएगा सत्ताईस बार में, सत्ताईस तीन से कट जाएगा नौ बार में, नौ तीन से कट जाएगा तीन बार में, तीन तीन से कट जाएगा एक बार में, ठीक है। यानी कि इसका हम गुणनखंड किए तो गुणनखंड आया है देखिए तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, देखिए एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच बार तीन को गुना के रूप में लिख दिए।
अब इसको घन के रूप में लिखिए तो देखिए तीन है, तीन बार गुना के रूप में, यानी कि तीन का घन है गुना तीन, देखिए दो बार है गुना के रूप में, यानी तीन का वर्ग है। तो ये संख्या पूर्ण घन नहीं है। पूर्ण घन कब कहलाएगा? जब प्रत्येक गुणनखंड घन के रूप में हो। तो ये घन के रूप में है लेकिन ये घन के रूप में नहीं है। तो सवाल कहता है कि इसमें कौन सी छोटी संख्या से गुना कर दे ताकि ये पूर्ण घन हो जाए। तो देखिए तीन का वर्ग है, इसको तीन का घन बनाने के लिए कितना से गुना करना होगा? तो एक तीन से गुना करना होगा। तीन का वर्ग है, इसको घन बनाने के लिए एक तीन और कम रहा है, अगर एक तीन से गुना हम कर देंगे तो ये भी तीन का घन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे तीन आप मत लिखिएगा, हम समझाने के लिए लिख रहे हैं। यानी कि इस संख्या को कितना से गुना करना होगा? तीन से। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि दो सौ तैंतालीस को तीन से गुना करने पर गुना करने पर गुणनफल पूर्ण घन प्राप्त होगा प्राप्त होगा। ठीक है, अतः सबसे छोटी संख्या सबसे छोटी संख्या तीन है। ये आपका उत्तर हो गया। सवाल नंबर चार देखिए, इसमें संख्या है छः सौ पचहत्तर और कहता है कि इसको कौन सी छोटी संख्या से गुना करे ताकि इसका गुणनफल एक पूर्ण घन हो। तो हम सबसे पहले इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे। ठीक है, यहाँ देखिए छः सौ पचहत्तर है, इसका अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो देखिए ये दो से नहीं कटेगा, तीन से कट जाएगा। तीन दूनी का छः, तीन दूनी का छः और तीन पचे पंद्रह। फिर तीन से कटेगा, तीन सत्ते इक्कीस और तीन पचे पंद्रह। फिर तीन से कटेगा, तीन दूनी का छः और तीन पचे पंद्रह। अब ये तीन से नहीं कटेगा, पाँच से कटेगा पाँच बार में। फिर पाँच पाँच से कटेगा एक बार में। ठीक है, यानी कि इसका अभाज्य गुणनखंड किए तो गुणनखंड आया है तीन गुना तीन गुना तीन गुना पाँच गुना पाँच। गुना में एक नहीं लिखा जाता है। ठीक है, अब इसको घन के रूप में लिखेंगे। देखिए तीन तीन बार गुना के रूप में है, यानी तीन का घन है, गुना पाँच दो बार है, यानी पाँच का वर्ग है। तो देखिए छः सौ पचहत्तर का प्रत्येक गुणनखंड घन के रूप में नहीं है, तो इसको घन बनाने के लिए यहाँ पे कितना से गुना करेंगे? पाँच से। देखिए पाँच का वर्ग है, इसको घन बनाने के लिए एक पाँच और कम रहा है, अगर एक पाँच और गुना में रहेगा तो ये भी पाँच का घन हो जाएगा, तो प्रत्येक गुणनखंड फिर पाँच का घन हो जाएगा।
तो देखिए पाँच का वर्ग है, अगर इसको हम पाँच से गुना कर देते हैं तो ये भी पाँच का घन हो जाएगा। ठीक है, यानी कि इस संख्या को कितना से गुना करना होगा, पाँच से। ठीक है, इसको यहाँ पे मत लिखिएगा, हम समझाने के लिए लिखते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि 675 को पाँच से गुना करने पर गुणनफल पूर्ण घन प्राप्त होगा, प्राप्त होगा, अतः सबसे छोटी संख्या कितनी है, पाँच है। यानी कि अगर इस संख्या को पाँच से गुना कर देंगे तो इसका गुणनफल पूर्ण वर्ग हो जाएगा। ठीक है, इधर पाँच से गुना करिएगा तो इधर भी पाँच से गुना करना होगा, तो देखिए पाँच का फिर घन हो जाएगा और तीन का घन पहले से है, तो देखिए पूर्ण घन हो जाएगा फिर। ठीक है, तो उत्तर है पाँच। सवाल नंबर पाँच, इसमें संख्या दिया हुआ है दो सौ छप्पन। तो पहले इसका हम अभाज्य गुणनखंड करते हैं। यहाँ देखिए दो सौ छप्पन, ये दो से कट जाएगा, बारह दूनी का चौबीस और दो अठी सोलह, फिर दो से कट जाएगा, दो छक बारह, दो चौके आठ, फिर दो से कट जाएगा बत्तीस बार में, बत्तीस दो से कट जाएगा सोलह बार में, सोलह दो से कट जाएगा आठ बार में, आठ दो से कट जाएगा चार बार में, चार दो से कट जाएगा दो बार में, और दो दो से कट जाएगा एक बार में। ठीक है, तो देखिए इसका अभाज्य गुणनखंड किए तो ये सब गुणनखंड आया हुआ है, तो इसको हम यहाँ पे गुणनफल के रूप में लिखेंगे। तो दो कितना बार है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बार है, यानी कि यहाँ लिखेंगे दो गुना दो गुना दो, दो गुना दो गुना दो, दो गुना दो। देखिए दो को हम आठ बार गुना के रूप में लिख दिए। अब इसको घन के रूप में लिखेंगे। देखिए दो है तीन बार गुना के रूप में, तो इसको लिखेंगे दो का घन, फिर गुना है दो, देखिए तीन बार फिर गुना के रूप में है, तो इसको लिखेंगे दो का घन। फिर देखिए यहाँ पे दो दो बार ही गुना के रूप में है, यानी कि घन घन नहीं हुआ, वर्ग हो गया। तो इसको हम पूर्ण घन बनाने के लिए क्या करेंगे, देखिए इसमें एक दो और कम रहा है, अगर यहाँ पे एक दो और रहता तो ये भी दो का घन होता, यानी कि इस संख्या को अगर हम दो से गुना कर देंगे तो इसका गुणनफल पूर्ण घन होगा। तो इधर दो से गुना करेंगे तो इधर भी दो से गुना करना होगा, तब दोनों दोनों तरफ क्या होगा, बराबर होगा। तो देखिए ये भी आपका दो का घन हो जाएगा। ठीक है, ये भी दो का घन है, ये भी दो का घन है।
तो कितना से गुना कर रहे हैं इस संख्या में, दो से, दो से गुना कर रहे हैं तो ये संख्या पूर्ण घन प्राप्त हो जा रहा है, ठीक है। तो इसको मत लिखिएगा, इसको भी मत लिखिएगा, समझाने के लिए आपको हम लिखे हैं। तो यहाँ पे लिखिएगा कि चूंकि दो सौ छप्पन को पूर्ण घन बनाने के लिए बनाने के लिए दो से गुना करना पड़ेगा करना पड़ेगा, अतः सबसे छोटी संख्या दो है। ये उत्तर हो गया।